So hello बच्चों, कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं and absolutely you are doing well and very very good evenings to all of you. इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं कि ICAI new schemes 2023 की नोटिफिकेशंस कब लेके आ रही है। 100% तो किसी को भी नहीं पता, ना मुझको पता है, लेकिन यस जितना मुझे सोर्स से चीज़ें निकल के आती हैं वो मैं आपके साथ शेयर करके चल रहा हूं ताकि आप एक रिलैक्सेशन फील कर सकें, राइट है। तो यहाँ पे कोई भी चीज़ मैं एरा फालतू की नहीं बात करूँगा, मार्केट में बहुत रहता फैला हुआ है न्यू स्कीम्स को लेकर के, तो जो भी चीज़ें हैं बहुत ही छोटी सी बात में आपको बता के जा जाऊँ, चला जाऊँगा। जितने भी सीए फाउंडेशंस, इंटरमीडिएट और सीए फाइनल स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ, एक्सट्रीम रिक्वेस्ट, आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा लाइक करेंगे उतना लोगों को हेल्प आउट हो सकेगा। And second one is share करना मत भूलना इस वीडियो को, एज वेल एज आपको सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को अगर आपको इमीडिएट और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशंस को यहाँ पे लेना होता है। तो in that situations I am going to discuss with respect to the new schemes notifications by the ICAI किस पर्टिकुलर मंथ में आने वाला है। देखो ICAI ने आपको बताया है, ICAI कहती है कि जब हमारा नवंबर एग्जाम्स का आपका हुआ था, दैट इज़ जब भी आपका एग्जाम्स ओवर होता है सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर या एटीन्थ ऑफ नवंबर पर आपके एग्जाम्स ओवर हुए थे, वहाँ से 45 से 60 डेज़ का टाइम इंटरमीडिएट और सीए फाइनल रिजल्ट्स मान के चलते हैं 60 डेज़ के अंदर दोनों का रिजल्ट आ जाएगा, फाउंडेशंस और इंटर वो sorry intermediate and CA final students का। तो मैं मान के पकड़ के चल रहा हूँ सेवनटीन्थ या एटीन जनवरी पे आपके रिजल्ट्स डिक्लेयर हो जाएंगे सारे के सारे, ठीक है, intermediate and CA final students. वहाँ से ICAI 7 डेज यानी कि विद इन वीक के अंदर अंदर आपकी जो नोटिफिकेशन है सिलेबस को लेकर के, क्योंकि इंटरमीडिएट वालों के लिए तो वैसे भी अगर अप्लाई करना है ICAI को नवंबर 2023 का न्यू स्कीम्स के अंदर, तो उनको एक नोटिफिकेशन लाना मैंडेटरी है जनवरी मंथ के अंदर अंदर। तो उस केस में ICAI जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी, जो मैं आपको अपनी ओपिनियन के हिसाब से बता रहा हूँ, 25 जनवरी या फिर at the end of January से पहले पहले आपको नोटिफिकेशन देखने को जरूर मिलेगा ICAI का। तो न्यू स्कीम्स को लेकर के जितने भी स्टूडेंट्स अभी प्रॉब्लम में हैं, मैंने सारी वीडियोस, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस की मैंने आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप उसको जरूर चेक करिएगा और टेलीग्राम चैनल पे मेरे साथ जुड़ जाइएगा। इसके साथ साथ जो स्टूडेंट्स अभी ये दिमाग में रख रहे हैं कि सर हम अपनी स्टडी को स्टार्ट करें या ना करें, आप अपनी एग्जिस्टिंग सिलेबस के हिसाब से अपने प्रिपरेशन करते रहें, उसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको डेफिनेटली मई 2023 में आपने जितना ज़्यादा बेस्ट दे पाएंगे आप उतना अकॉर्डिंगली आपको हेल्प आउट हो सकेगा। एज वेल एज साथ ही साथ नई स्कीम्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें प्रैक्टिकल भी आने वाली है, उसकी चीज़ों को अपडेट्स पाने के लिए और भी चीज़ें इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप इस चैनल पर बने रहे। Stay tune with this channel and I am going to end this video and hope you found this video very informative and uh, thank thanks a lot and thanks for watching this video. God bless to all of you.